Eye injections retina की बहुत सारी बीमारियों के ट्रीटमेंट में बहुत सक्सेसफुल और बहुत इफ़ेक्टिव थेरेपी रहती है। बट इनका एक ड्रॉबैक रहता है कि इनका बार बार यूज़ करना पड़ता है। एक बार INJECTION लगाने से ऐसा नहीं होता है कि बीमारी हमेशा के लिए चली जाती है। वो इसलिए क्योंकि इनका जो आँख के अंदर का एक्शन का टाइम है वो लिमिटेड रहता है। आज हम समझेंगे कि आँख में एक बार INJECTION लगाते हैं तो वो कितनी देर तक आँख के अंदर रहता है और अपना असर दिखाता है। नमस्ते, मैं हूं Dr Sumeet Agrawal और आप देख रहे हैं EyeHealthForYou, जहां आपको मिलती है एकदम सिंपल लैंग्वेज में आंखों से जुड़ी सारी जानकारी। आंखों में INJECTION एक बहुत ही इफ़ेक्टिव और बहुत ही सक्सेसफुल ट्रीटमेंट रहा है। इनफैक्ट वर्ल्ड का ये one of the most common करा जाने वाला सर्जिकल प्रोसीजर है और इसके रिजल्ट्स भी बहुत अच्छे रहते हैं। समय पर दिया गया INJECTION ना सिर्फ आपकी आँख की रोशनी को बचा सकता है बल्कि आँख की रोशनी को बढ़ा भी सकता है। बट इसमें जिसका जो ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है वो इसका एक अभी तक थोड़ा ड्रॉबैक रहा है। वो इसलिए क्योंकि आ, एक बार INJECTION देते हैं तो उसका कुछ टाइम तक असर रहता है, फिर वो चला जाता है। इसलिए injections को कभी-कभी बार-बार देना पड़ता है, रिपीटेडली उनको देना पड़ता है ताकि हम आँख की रोशनी को बचा सकें, पर्दे में जो सूजन आ रही है उसे कंट्रोल में रख सकें, ताकि हम आँख की रोशनी को हम अच्छा रख सकें। सो, अलग-अलग injections का अलग-अलग ड्यूरेशन ऑफ एक्शन रहता है। जब भी हम आँख के अंदर INJECTION लगाते हैं सो वो स्क्लेरा के थ्रू अंदर जाता है, जो ये वाइट पार्ट है वहाँ पे हम INJECTION देते हैं और बहुत ही पतली नीडल से इसे हम अंदर ले जाते हैं और जब इंजेक्ट करते हैं तो ये जो आँख के पिछले हिस्से में बड़ा सा एक ये कैविटी है, इसे हम विट्रस कैविटी कहते हैं, इसमें वो INJECTION जाता है। ये नॉर्मली एक जेल से भरा हुआ होता है, इसे हम कहते हैं विट्रस जेल, और इस जेल के अंदर वो INJECTION पहुंच जाता है। फिर उसके बाद वो सर्कुलेट होता है और वो retina तक पहुंचता है और फिर अपना असर वो retina पे दिखाता है। अब एक बार आँख के अंदर INJECTION अगर दिया है हमने, सो धीरे-धीरे बॉडी उसे क्लियर भी करती जाती है। वो हमेशा के लिए ऐसा नहीं होता है कि आँख के अंदर ही रहता है। वो बॉडी के जो आँख के अंदर के जो फिल्टरिंग मैकेनिज्म्स हैं, आँख के अंदर जो वाटर का सर्कुलेशन है, उसके थ्रू वो फिल्टर आउट होता रहता है, धीरे-धीरे वो वहाँ से बाहर जाता रहता है। अगर आँख के अंदर विट्रस जेल है तो वो फिर भी उसका ड्यूरेशन ऑफ एक्शन थोड़े लंबे टाइम रहता है। आँख के अंदर यदि विट्रस जेल नहीं है, जैसे कि अगर विट्रेक्टमी ऑपरेशन हो चुका है, तो ऐसे केस में वो जल्दी बाहर फिल्टर आउट हो जाता है।
तो ऑन एन एवरेज जो antiVEGF injections होते हैं, antiVEGF injections जैसे कि Avastin, Razumab, Accentrix, Eylea, Beovu, Pagenax, Zybev, Zaltrap, ये सब antiVEGF injections रहते हैं। इनका on an average duration of action around one month का रहता है। आ, और ये वन मंथ के बाद इनका मोर देन 99% ड्रग का आँख से क्लियर आउट हो जाता है। सो, इसीलिए इनका duration of action one month तक रहता है। वन मंथ के बाद antiVEGF injection अगर दिया है, सो वन मंथ के बाद हम दोबारा चेकअप के लिए बुलाते हैं पेशेंट्स को। अगर ट्रीटमेंट हमारा अच्छा आ रहा है, सूजन कम हो गई है, तो, तो हम उसे ऑब्जर्व करते हैं, नहीं तो हमें रिपीट INJECTION की ज़रूरत पड़ सकती है। दूसरे जो एक कैटेगरी के INJECTION होते हैं वो रहते हैं स्टेरॉइड injections. स्टेरॉइड में दो तरह के स्टेरॉइड मोस्ट कॉमनली आँख में यूज़ होते हैं। एक होता है पाउडर फॉर्म में, जिसे हम कहते हैं इंट्राविट्रियल ट्राइमसिनोलॉन एसीटोनाइड IVTA, और एक होता है एक इम्प्लांट फॉर्म में, एक स्टिक फॉर्म में, जिसे हम कहते हैं Ozurdex. अगर हम पाउडर फॉर्म की बात करें, IVTA की बात करें, तो ऑन एन एवरेज इसका असर अराउंड सिक्स टू एट वीक्स, डेढ़ से दो महीने तक आँख के अंदर ये रहता है। कभी-कभी ये जल्दी भी क्लियर आउट हो सकता है। IVTA का एक ये ड्रॉबैक है कि इसका ड्यूरेशन ऑफ एक्शन बहुत ज़्यादा प्रिडिक्टेबल नहीं रहता है। ज़रूरी नहीं है हमेशा कि ये एक से डेढ़ महीने, दो महीने तक करे। कभी-कभी ये बहुत जल्दी भी क्लियर आउट हो जाता है, डिपेंडिंग कि अंदर का जो जेल का सर्कुलेशन है वो कितना फास्ट है। बट ऑन एन एवरेज एक से डेढ़ महीने तक इफेक्ट तो ये देता है और उसके बाद ये यूजुअली क्लियर आउट हो जाता है। अगर हम Ozurdex इम्प्लांट की बात करें, ये एक बहुत ही फाइन छोटी स्टिक के फॉर्म में होता है जो एक स्पेशल डिलीवरी सिस्टम से आँख के अंदर दिया जाता है और एक बार ये आँख के अंदर जाता है तो ये अंदर जेल में रहता है और धीरे-धीरे ये डिज़ोल्व होता है। आ, और एक रोज़ एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ स्टेरॉइड, इसमें डेक्सामेथासोन रहता है स्टेरॉइड, उस स्टेरॉइड को रिलीज़ करता है और आँख के अंदर वो अपना असर दिखाता है। ये Ozurdex इम्प्लांट अभी तक के सभी eye injections में मैक्सिमम टाइम तक आँख के अंदर रहता है और इसका एवरेज ड्यूरेशन ऑफ एक्शन चार से छः महीने तक रहता है, फोर टू सिक्स मंथ्स। ये सबसे लंबा टाइम है जो एक आँख का INJECTION आँख के अंदर रहता है और उतने टाइम तक अपना असर ये दिखाता रहता है। आ, इसके अलावा और भी आ, कुछ नए मॉलिक्यूल्स आ रहे हैं जैसे कि Pagenax या Beovu, जिनको ऐसा क्लेम करा जाता है कि एक महीने से ज़्यादा इफ़ेक्ट रहता है इनका। आ, एक महीने से ज़्यादा मतलब सिक्स वीक्स, डेढ़ महीने तक या कभी-कभी दो महीने तक इफ़ेक्ट रहता है। बट प्रैक्टिकली मेरे एक्सपीरियंस में इनका इफ़ेक्ट वन मंथ तक ही रहता है। वन मंथ के बाद अगर डिजीज़ कंट्रोल नहीं है तो वापस से स्वेलिंग आने का चांस पूरा पूरा रहता है। इसलिए इन injections को देने के बाद भी हम एक महीने के बाद ही फॉलोअप के लिए बुलाते हैं पेशेंट्स को, ताकि कोई स्वेलिंग आ रही है तो उसे ट्रीट करा जा सके।
eye injections में जो इनका ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है आ, वो एक इनका ड्रॉबैक है और इसीलिए ज़रूरी रहता है कि जब भी eye injections लग रहे हैं आपको तो अपना फॉलोअप आप मिस नहीं करें। फॉलोअप के टाइम को अगर आपको वन मंथ पे बुलाया गया है तो वन मंथ पे फॉलोअप के लिए जाएं, उसे मिस नहीं करें ताकि समय पर चेक हो सके कि वापस से पर्दे की सूजन तो नहीं आई है, वापस से प्रॉब्लम तो नहीं बढ़ गई है। ऐसा कुछ होता है तो INJECTION तुरंत दोबारा लेना चाहिए जिससे कि प्रॉब्लम कंट्रोल में रहे और अल्टीमेटली आपकी रोशनी बच पाए और इम्प्रूव भी हो। आ, इसके अलावा कुछ और फैक्टर्स भी होते हैं जो बताते हैं कि आँख के अंदर injections कितने टाइम तक काम करेंगे। जैसे कि अगर पहले से आँख के अंदर कोई ऑपरेशन हुआ है, जैसे कि विट्रेक्टमी, अंदर का विट्रस जेल हटा दिया गया है, तो ऐसे केस में आँख में जो दिए गए injections हैं वो जल्दी क्लियर आउट होते हैं। इसलिए या तो उनका डोज डबल करा जाता है या फिर उनको जल्दी फॉलोअप के लिए बुलाया जाता है। आ, कुछ और भी इनोवेशंस इसमें आ रहे हैं, ऐसे कुछ डिलीवरी सिस्टम्स के बारे में रिसर्च हो रही है जिन्हें कि बार बार फिर INJECTION ना देना पड़े। कुछ ऐसे डिवाइसेस आए हैं, इनोवेट हुए हैं जिनको कि आँख के अंदर इम्प्लांट कर सकते हैं और उन्हें फिर रीफ़िल करा जा सकता है। INJECTION से बार बार रीफ़िल करा जा सकता है और एक बार रीफ़िल करते हैं तो वो चार से छः महीने तक अपना असर दिखाते हैं। बट ये अभी रिसर्च फेज़ में है, इनके अभी एकदम डेफिनेट कुछ कमर्शियली अवेलेबल treatments नहीं आए हैं। कुछ आए भी हैं तो उनमें कुछ प्रॉब्लम्स आई हैं जिन्हें कि अभी पूरी तरह सॉल्व नहीं करा जा पाया है। सो, ये कुछ आ, आ, मैंने आपको आ, बताया injections का ड्यूरेशन ऑफ एक्शन के बारे में। उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा हुआ होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें अपने आंखों से रिलेटेड सारे सवाल ताकि मैं दे सकूँ उनके जवाब। अच्छा देखें, अच्छे से देखें। धन्यवाद और नमस्ते।